Google AdWords का 2023 version आ गया है और ये version अब तक का सबसे धासू, सबसे intelligent, सबसे to the point, सबसे easy to create और easy to use campaign है और आज की वीडियो में आपको ये campaign पूरा बना के और चला के दिखाऊंगा इसलिए एक second भी मिस मत करना वरना पूरा campaign confusion बन जाएगा AdWords का ये version अब तक का सबसे जादा precise version है ऐसा क्यों कहा रहा हूँ? क्योंकि इसमें जो campaign create करते हो और जिन audience को target करते हो ये बहुत sharply आपकी audience तक video को पहुचाता है और बहुत ही economical prices में और एक और benefit है आपे कि पहले आपको 2000 के free credit मिलते थे आज आपको 20,000 रुपए के free credit दे रहा है Google तो जब Google आपको 20,000 के free credit देने को तयार है तो आप किस चीज़ का wait कर रहे हो फटा-फट वीडियोज बनाओ और Google AdWords पर promote करो free credits पे तो फटा-फट से चलते हैं अपनी computer screen पर और एक must campaign बनाते है तो AdWords campaign रन करने के लिए सबसे पहली चीज़ आपको चाहिए होगी एक fresh Gmail ID ऐसी Gmail ID जिससे आपने पहले कभी भी Google AdWords से रन नहीं किया हो क्योंकि अगर आपने इस Gmail ID से पहले Google AdWords रन किया होगा तो आपको 20,000 का free credit नहीं मिलेगा mail ID बिलकुल fresh होनी चाहिए इसलिए अगर आपके पास एक fresh email ID नहीं है तो अभी बना लो दो मिनट में बन जाती है अब जब आपके पास एक fresh Gmail ID आ गई है तो आपको Google पर simply search करना है Google AdWords और यह जो पहला link आ रहा है इस पर click कर देना है अब यहाँ पर सबसे उपर यह दिखाई देगा आपको Google AdWords आपको अपनी तरफ से देगा यानि 20,000 करोगे तो 20,000 मिलेंगे 15,000 करोगे तो 15,000 मिलेंगे लेकिन अगर आप 20,000 से उपर खर्च कर दोगे आप तो भी 20 ही मिलेंगे मतलब 20 की limit है यहाँ पर आपको simply करना है get started और यहाँ पर जो fresh email idea आपने बनाई है वो डालनी है तो अपनी fresh email idea से login करने के बाद सबसे पहला page यह आएगा Let's get started, what is your business name यहाँ पर आप अगर आप YouTube channel प्रमोड कर रहे हो तो अपने channel का नाम डाल सकते हो Next Next page आएगा where should people go after clicking your ad जब लोग आपकी ad पर click करेंगे तो उन्हें कहाँ पहुचना चाहिए और यहाँ पर आपको अपने जो channel का link है उसको डालना है यहाँ मैंने अपनी channel का link डाल दिया है Next तो यह आपका channel pick कर लेगा और आपके सामने show भी कर देगा कि यह आपका channel है तो यहाँ आपकी नहीं करना है Next अब यहाँ आप से पुछेगा what is your main advertising goal get more calls, get more website leads get more visit to your physical location get more views and engagement on YouTube हम तो भाई YouTube वाल है तो हम fourth option चूज करेंगे get more views and engagement on YouTube Next अब यहाँ पर पुछेगा let's create your video ad what do you want to focus on drive video views and traffic to website drive video views and engagement with your channel हमें channel पर user engagement चाहिए हम second option select करेंगे यहाँ पर हमें वीडियो का link पेस्ट करना है जो वीडियो हम promote करना चाहते है adwords के तुरू तो जो भी आपके channel की सबसे बेस्ट वीडियो हो या जिसको आप promote करना चाहरे हो उसका link यहाँ पेस्ट कर दो यहाँ पर मैं अपनी एक वीडियो का link पेस्ट कर दे रहा हूँ और उसने मेरी वीडियो को पिक कर लिया है अब नीचे आपको headline यानि जो सबसे पहली line आप दिखाना चाहते हो या फिर आप कैसे को title क्या रखना चाहते हो ad में और नीचे दो blank fields और रहे हैं कौन कौन सी country को target करना चाहते हो हमारे case में mostly हमारी वीडियो हैं Hindi speaking countries में टागेट करेंगे तो इंडिया पाकिस्तान बांगलादेश नेपाली आप चूज कर सकते हो इंडिया अलेट स्रेक्टेड है एड़ करके यहाँ पर मैं तीन countries और सेलेक्ट कर लेता हूँ पुछेगा कि आप किस तरह की audience को target करना चाहते हो जेंडर वाइज मेल फीमेल एज वाइज वाइज 18 25 35 45 55 पेरेंटल स्टेटस नॉट अपेरेंट पेरेंट अब आपका content जिस तरह का है और आप जिस तरह की audience को target करना चाहते हो उस हिसाब से आपको इन message choose करने है एज में मैं सिर्फ बहुत ज्यादा एज है जो 55 प्लस की जो एज है उनको मैं हटा दूंगा बाकी 45 तो 55 के नीचे जितने भी है सबको हम okay रखूंगा और पेरेंट और स्टेटस में कोई फरखने पड़ता है कोई भी दिख रखता है मेरी वीडियो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पेच पर आपसे पूछ रहा है कि आप किस तरह की इंट्रेस्ट वाली ओडियंस को टागेट करना चाहोगे मतलब सोचल मीडिया मार्केटिंग या फिर व्लॉगिंग या फूड या कॉमेडी डांसिंग सिंगिंग हमारा यहां पर ब्रॉड रखेंगे कि हमारी जो विडियो कोई भी देख सकता है तो उसमें अगरम लिमिट कर देंगे कि हमें स्पेसिफिक इसी इंसान को टागेट करना है तो हमारी जो कॉस्ट है वो भी हाई हो जाएगी इसलिए ऑल्रेट टिक किया हुए कीप इंट्रेस्ट एस ब्रॉड अस पॉ है सफीशेंट बजट है एक दिन के एसाब से क्योंकि एक दिन में अगर आप साड़े तीन सो खर्च करते हो तो मतलब सही चलेगा तो काफी दिन तक आपको पैसे चलेंगे तो साड़े तीन सो को हम ओके रंड देते हैं आप चाहों तो कम जादा कर सकते हो पांच सो हजार ज दिन रुख जाएगा तो हम run continuously पर ही रहने दिंगे और आगे चलेंगे अब यह आपके campaign का final page है यहाँ पर फिर से एक बार check कर सकते हो go through कर सकते हो उपने campaign को कहीं कुछ changes करने को editing करने तो अभी भी कर सकते हो campaign name आपके सामने है आपने कौन सी video select की थी headline क्या रखी थी description क्या रखेते location languages demographics सब कुछ और डेली वजट भी है 350 रुपे रोज खर्चोंगे खर्चोने के बद campaign रुक जाएगा और दिन सब कुछ होके है next करते हैं इस page पर आपको अपनी payment info confirm करनी है सबसे पहले billing country India correct है इसके बाद आप देहोगे जो offer successfully applied you receive 20,000 credit when you spend 20,000 तो जैसे मैं आपको क कुछ भी करने की ज़रूद नहीं है जैसे पहले करना पड़ता था अब campaign create होते ही automatic offer apply हो जाता है आपके AdWords account में account type में आपको जाना है यहां पर organization है इसको हम change कर देते हैं individual पर next नीचे आते हैं payment method पर तो payment में आपको credit card से या debit card से जैसे भी pay करना चाहते हो जो आप amount spend करोगे AdWords पर वो उसकी detail यहां डाल दो उस card number या उसकी जो भी detail माएंगा वो यहां पर एंटर करनी है आपको मैंने सा पैसा initially add करना चाहते हो अपने AdWords account में minimum 500 रुपए से आप start कर सकते हो और 1500 जो भी आप add करना चाहो कर सकते हो जरूरी नहीं कि एक ही बार add करो आप बार बार भी 1000 रुपए बार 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 कर सकते हो अभी के लिए हम इसमें 500 रुपए enter करते हैं agree करते है Google Ads terms and conditions पर एंट करते है समिट जैसे आपकी payment complete हो जाएगी आप इस page पर आजाओगे congrats you are all done आप उपना campaign भी देख सकते हो explore your campaign पर क्लिक करके यह आपका page आजाएगा जहां पर आपने campaign के सारी details देख सकते हो थोड़ा सा नीचे ड्राइग करो तो यहां पर एक option दिखाई देगा आपको campaigns का नीच यहां पर दिखा देगा approved उसके बाद आप यहां पर देख सकते हो कितने impressions आए कितने views आए नीचे और भी हैं नीचे जो आपने campaign बनाया था interest किसमें डेमोग्रेफ से वह सब दिखा रहा है मोटा मोटा सारी details आपको यहां दिख जाएगी impression और views और बाकी आपको overall जो सारी campaign बनाओगे वह आपको अपने home page पर दिखाई देगा इस जगह पर कितने clicks आ रहे हैं कितने आपकी cost पर click आ रही है कितने total cost अब तक खर्च होई है तो यही था complete Google AdWords campaign creation तो गूगल AdWords को create करना और use करना इससे easy कभी नहीं था और इतना पैसा जो अभी Google दे रहा है वापस से 20,000 रुपे यह भी पहले नहीं था तो इस offer का फायदा उटाओ वीडियो बनाओ प्रमोट करो और यह वाली वीडियो पसंद आई तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना क्योंकि इससे भी अच्छी वीडियो अब आगे आने वाली है मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाय